वाइलकम तो चार्टेट व्लॉग्स एक और आईशर की गाड़ी लेकर आया हूँ आपके लिए आईशर प्रो 2114XP इसका CNG वेरियंट का रिव्यू मैंने कुछी दिन पहले अपने चैनल पर डाला था उस रिव्यू को काफी अच्छा रेस्पॉंस बिला तो आज मुझे पत पर डीजल गाड़ी ही चलती है और लॉंग रूट पर अभी तक अपने इस तरफ के एरिया में आपको CNG कमी देखने को मिलेगी क्योंकि एक तो रिफेलिंग टाइम काफी ज्यादा लगता है उसके बाद अगर पंप पे गयास अवेलेबल नहीं है तो आपको वेटिंग ब दोनों का लुक बिल्कुल सेम है कोई भी फरक नहीं है आपको आगे से पिछे दा गाड़ी बिल्कुल सेम लेखने को मिलेगी टायर साइज सेम है सब कुछ सेम है बस फरक है तो एंजन और फ्यूल का फरक है जो मैं आपको इस पूरे डीटेल में बताने वाला हूं इसके अ आइवेब के उपर इस गाड़ी की परफॉमस काफी अच्छे रहती है क्योंकि गाड़ी साजवेगेर में लोवर आर्पीम पे रन करती है तो फ्यूल एकोनोमी काफी अच्छे आ जाती है इस गाड़ी आपको टोटल 16,500 किलो के आसपास का ग्रॉस वीकल बेट देती है और के साथ ही आती है तो दोनों गाड़ी लग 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 आपको सेम इस काटेगरी में अपना अपना एक एहम रोल प्ले करती है आपको जो गाड़ी चाहिए वो आप अपने मार्केट के हिसाब से और आपके एरिया में जो भी सर्विस एंटर अविलेबल है या जो भी आपको देख सकते हैं उपर एक इनवर्टेड एलेड डिये गए है उसके नीचे आपको डबल बैरल है लाम दी गई है मैं पास में चलके बताता हूं आपको यह देख लिए डबल बैरल है यह प्लास्टिक है और यह मैटल है इसके पीछे भी मैटल का पूरा बंपर दिया है यहां पर देखें तो यहां पर आपको नमपनेट लगाने के लिए जगह है यह फूट स्टेप भी समझ सकते हैं बट यह थोड़ा पेंट खराब हो जाएगा यहां पर एक इलेक्ट्रोनिक हॉन कंपनी से लगते आता है आइसर में अच्छी बात यह है कि जो भी अंडर यहां पर आपको जो रिडिटर होगर है वो सब इसे पीछे ब्लेस करके दिया है तो फ्रेंटल इंपक्ट में क्या होगा कि आपका रिडिटर होगर है लीक नहीं करेगा और गाड़ी आज कुछ से चलके सर्वे सेंटर तर दा सकती है आपको टो कराने की जरूद नहीं पड लिए यह अंडरन का बार है यहां पर आपको एक सेंटर टोहुक है अंडरन बार भी काफी स्ट्रॉंग है और इसकी हाइट थोड़ी कम रखी गई है तो अगर कोई छोटी कार भी आगे से हीट करती है तो उसके अंदर नहीं होसेगी जिससे सामने वाली गाड़ी में भी ड टैच की गई है तो जैसे जैसे वाइपर आपका रोटेट होगा वाटर का स्प्रे भी उसके साथ ही चलता रहेगा तो पूरा अच्छे से साफ हो जाएगा फिर जैसे आपको पता यह आईशर के हर वीकल में आपको लाइव ट्रेकिंग का फीचर मिलता है वह इस गाड़ी म आता है प्रो 2114 XP के ब्रेंडिंग भी साथ में दी गई है तीन मिरर आप यहां पर देख पा रहे हैं पैसेंजर के लिए दो मिरर और उपर एक प्रोक्सिमेटिव मिरर ड्राइवर के लिए उदर से भी चेक करने के लिए कुछ इस तरह से इसका फ्रंट लुक कम्प्लीट हो को आपको तायर साइज के बात करें तो इसमें नाइनार टॉंटी के टायर आते हैं इस सेग्मेंट की गाड़ियों में सभी में यही टायर आते हैं यहां पर आपको मैं आगर नीचे से लिखाऊं तो कुछ इस तरह से इसका आपको सामने फ्रेम नमबर देखने को मिलेगा प्रेम है इसका पूरा अंडर प्रोटेक्शन ज्यादा नहीं है ठीक था कि है इंजन आप यहां से देख पा रहे हैं पीछे चलते हैं तो पीछे यहां पर पूरा एक आपको अंडर प्रोटेक्शन बार देखने को मिलेगा जो फ्यूल टैंक और सारे component को भी save करता है और दूसरी गाड़ियां जो accident अगर कभी होता है तो उसके अंदर भी सामने वाली गाड़ी को भी save करता है इसके बाद यहाँ पर पहले cabin के बीचे की बात कर लेता है तो यहाँ पर आपको steering oil है और उसके बीचे coolant का expansion chamber है यहाँ पर आपको cabin lift current है उसके साथ में यहाँ पर इसका बैटरी का cut-out switch है यही से बैटरी कट-out हो जाती है कुछ इस तरह से यहाँ पर आपका यह इसका एड़ ब्लू का टैंक है जिसको common language में बोलता है बट यह diesel exhaust fluid होता है DEF कहा जाता है इसको technical language में यहाँ पर इसके filter वगर इस गाड़ी के खास बात यह है कि इसमें आपको 425 लिटर का fuel tank मिलता है यह गाड़ी छे से साथ का mileage देती है अगर आप 6 का mileage भी पकड़ते हैं तो भी यह गाड़ी आपको बहुत एच्छी रेंज देती लगबग 2000 किलोमेटर आफ इस गाड़ी को बिना refill करें चला सकते हैं मिनिमूम यह देख लिजी यहाँ पर इसका यह locking system है fuel cap का इसमें आपको वही double lock मिलता है एक padlock आप यहाँ पर लगा सकते हैं और एक आपको lock यहाँ पर चाबी वाला company से मिलता है कुछ इस तरह से इसका polymer का fuel tank है यह पूरा safety के साथ प्लेस किया गया है यहाँ पर इसमें आपको एक दो तीन चार जगह से स्ट्रैप करके दिया गया है तो यह कहीं भी हिलने वाला नहीं है यह पूरा इसका आप लैडर ट्रैप का चैसी देख सकते हैं काफी अच्छी डैप्थ है इसकी फ्लेंग भी काफी अच्छी है पीछे का सस्पेंशन यह देख लेजिए मल्टी लीफ स्पेंशन आपको दे अच्छी है इसके लिए यहां पर बूरी अच्छे से वरस्ता करके दी गई है जैक जो है वह यह दिया गया है चार्म नट बोल्ट की मदद से यहां पर प्लेस किया गया है इसको आपको को खोल के निगालना पड़ेगा स्टैप नहीं बता नहीं क्यों बीच में लगा के द यहाँ पर यह अंडरन बार पीछे की तरफ का पीछे की वाइरिंग भी सारी साफ सुत्री एकदम है उसके बाद यहां पर देख लिजी इन कुछ मार्कर लैंब के पोजिशन है यहा पर आपको तीन मार्कर लैंब और यह तरह उपर यह हाई साइड डैक है तो पुरा डैक आपको complete कंपनी से बनावा पीछे की तरफ आईशर की ब्रैंडिंग उसके नीचे दो LED टेल लैंप्स है और पांच पार्किंग सेंसर कंपनी देने लग गई है बाई स्वीट का डेक लैंथ है तो आप यहां से देख सकते हैं डेक पूरा का पूरा अच्छी सब्विनिशों के आदा है कंपनी से उपर भी आपको सारे support structure देखने को मिलते हैं तो आप इसके उपर आराम से अपना covering लगा के गाड़ी को on road कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आन अब मैं राइट साइड में चलता हूँ ड्राइवर साइड में तो यहां पर आपको सेम स्टोरी ही है कोई ज्यादा चेंजे नहीं देखने को मिलेंगे यहां पर एक डिफलेक्टर मारकर लैंप यहां पर दिया गया है एक्जॉस्टम की बात करते हैं तो यह गाड़ी इसकी प्लेस्मेंट यहां पर इसका एक्जॉस्ट का मफलर आप इसको भी कवर कर दिया गया है मेन एक्जॉस्ट यह है पीछ आप इसके ड्राइट्राइशाफट देख पा रहे हैं राइट ब् Dark District में अग्या है ठाट को इसकी ठीक है क्वेस्पर को नीचे नहीं किरेकि औ वो केविंग के उपर से है सिर्फ क्लीनर यहां पर है तो को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी उस कंडिशन में यहां पर आप देख सकते हैं यह इसका 3.8 लीटर का तर्बो डीजल एंजन जो आपको 160 होर्सकौर प्रेड्यूस करके देता है उसके पीछे है इसका गेर बॉक यह है ट्राइवर साइड का डोर कारके जैसा ही एंडल एबर्स इसका वर्टिकल पोजिशन में है तो मैं इस डोर को ओपन करता हूं कुछ इस तरह से डोर ओपन किया मैंने वही नॉर्मल ब्लू कलर का ग्रे ब्लू कलर का डोर है उसके अंदर आपको यहां पर नीचे की तर सीरिया काफी बड़ा देखने को मिल जाता है उसके साथ ही दो फूट स्टैप है एक फूट स्टैप नीचे एक उपर यहां पर केबिन यह एक्सलेटर ब्रेक क्लच काफी अच्छे से प्लेस करके दिया है यहां पर आपका ओबीडी का पोर्ट दिया गया है नीचे को ऐसे देंगलिंग वायर नहीं है अच्छे से दिया गया सब कुछ यहां पर आपका जो टायर का इनफोर्मेशन है वो पूरा यहां पर दिया गया है कि टायर आपको किस तरह से मेंटेन करने है यह सीट सपेंड़ेड नहीं है इसकी हाइट अजीब बात है क्योंकि टाटा की जो नहीं है मेंन इगनिशन लिए है डीज्टेंक के लिए है और यहां से अंधर आपको सकते हैं कुछ इस तरह से केविन दिखता है उए से मुठा का थ्री विल वील है, मेटर प्लेट है, वो यहां पर आप देख सकते हैं, पार अनलोग, पार डिजिटल में आती है, सेम डैशबोर्ड है, जो C&G वेरेंट में आता है, यहां पर आपको ब्लोर के कंट्रोल से, एको, एको प्लस के बटन यहां पर दिये गया है, रिजनरेशन का स्विच यह है, 12 वोल्ट का एक सॉकेट यहां दिया गया है, ब्लोर अन ओफ करने के लिए बटन यहां पर दिया गया है, आगे आपको एक लॉकेवल लॉबॉक्स दिया गया है, ज्यादा कुछ नहीं है, सेम पैसेंजर साइड डोर भी वैसा का वैसा ही है, स्लिपर के भी नहीं है, तो पीछे कुछ भी जगे नहीं है, एक ओपनेबल विंडो जरूर है, उपर आपको फैबरिक का इंसुलेशन है, एक चोटा सा स्टेरेज ओरिया यहां दिया गया है, और इसमें LED लाइट दिये है कंपनी ने, यह थोड़ा अच्छा किया नया मॉडल आ गया दिखता है यह तो यहां पर LED लाइट दिये है, आज कल कॉस्ट कटिंग आप ऐसे देख सकते हैं कि पैसेंजर साइड में आपको संवाइजर भी कंपनी ने अठा दिया है, संवाइजर भी ज्यादा कुछ एफेक्टिव नहीं है छोटा सा संवाइजर है गत्ते का एकदम बिल्कुल बेसिक क्वालिटी का तो वह ज्यादा कुछ एफेक्टिव नहीं रहने वाला है और डिटेल में नीचे की तरफ देखें तो यहां पर इसका यह आप सविन के लिए गद्दा बनवाना पड़ेगा और साइड में देखें तो यहां पर इसका हैंडब्रेक ड्राइवर की काफी रीच में दिया गया है यह एक चोटा सा बॉटल ओल्डर वहां पीछे दिया गया है उसमें शायद ही कोई बॉटल आईगी ज्यादा जगे है नहीं उसम तो यहां पर आपको आईशर का एक signature feature हर गाड़ी में cruise control जरूर से मिल रहा है headlight के controls है यहां पर देख सकते हैं उसके बाद आपका इस तरफ देखें तो यह वाइपर के controls हो गए यह पॉशर के लिए controls हो गए headlight leveler का switch है वह वहीं बहुत दूर दिया गया है पता नहीं क्यों order meter, trip meter सब कुछ दिखा देते हाई है यहां पर आपको इस तरफ आपका speedometer है नीचे आपका fuel gauge है यहां पर rpm meter है यहां पर temperature meter है बागी सब telltale lights है इसके अंदर यहां से आप इसके information को change कर सकते हैं trip के hours कितने हो गए averages देखें खाली गाड़ी अभी 8 का average दिखा रही है 430 km लगवा की गाड़ी चल चुकी है तो उसमें आपको इस तरह से दिखा रही है बागी जो भी information है वो आप यहां से check कर सकते हैं set में जो भी आपको यहां पर display diagnostics जो भी सब चीजे चेक करने है वो आप यहां से check कर पाएंगे cruise control अगर आप सेट करेंगे तो यहां पर इसक करते हैं मैं इसका वाइपर भी एक बार आउन करके बतातेता हूं आपको यह कुछ इस तरह से देख लीजे यह मोटर आवाज करती है और पानी साथ में ही स्प्रे हो जाता है तो विंट स्क्रीन पूरी अच्छे से clear हो जाती है इसके अंदर ड्राइवर का व्यू कुछ तर तरफ मस यह इतना ही है इसके अंदर बागी steering wheel कुछ इस तरह का है हॉन के आवा सुना जेता हूं तो थोड़ा सा car type का हॉन है ठीक है मलब ट्रक के लिए तो छोटा ही गएंगे उसको प्रेशर हॉन लगाने पड़ेगा आपको आगे से बागी जो steering है इसका वो टिल्टर तै यहां से यह लॉक हो गया मीटर को बंद करेंगे जब गाड़ी की चापी ओफ करेंगे तो इस तरह से कुछ see you soon का logo आ जाता है बस यह अच्छी चीज है यहां पर एक आपको एक ब्लोर यहां देखने को मिल जाएगा तीन ब्लोर उस तरफ है कुछ इसी तरह से यह गाड़ी पूरी कम्प्लीट हो जाती है और इसकी बात करें तो इसका प्राइस भी लग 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 आपको 25 रुपीज के आसपास ही पढ़ता है ऑन रोड बाकि आप अपने लोकल डीलर से पता कर सकते हैं कोई offers और डिसकाउंट के लिए क्योंकि डीजल गाड़ी है तो इसमें आपको जैसे में चाब यौन करूंगा कुछ इस तरह से लोग आता है सारी नीडल्स फुल स्वाइप करती है और फिर अपनी जगह पर आजाती है यह दिख लिजे तो इसके अंदर आपको ब्लू लाइटिंग दिख रही होगी यह ब्लू लाइटिंग भी काफी अच्छी दिखती यह रिव्यू आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएगा CNG रिव्यू भी आपको देखना तो वो भी मेरे चैनल पर अविलेबल है इसी के कॉम्पेटिशन की जो टाटा की गाड़िया है उसका रिव्यू पर अविलेबल है यह गाड़ी टाटा पंद्रा बारा अशोग लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए थैंक्यू